Good morning. BSc Part 2nd, Paper 3rd, Electronics. In previous video, we have discussed rectification and rectifiers. Today we are going to discuss half wave rectifier. पिछले वीडियो में हमने दिष्टकरण और दिष्टकारी के बारे में समझा था। आज हम अर्ध तरंग दिष्टकारी के बारे में पढ़ेंगे। Half wave rectifier. Half wave rectifier को Half Wave Rectifier इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ इनपुट एसी वोल्टेज की सिर्फ हाफ साइकिल को ही काम में लिया जाता है। Half Wave Rectifier का सर्किट डायग्राम नीचे दिया गया है। यहाँ इनपुट एसी वोल्टेज को ट्रांसफार्मर की प्राइमरी कॉइल से कनेक्ट किया गया है और ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी कॉइल पे हमें वोल्टेज वीएस मिलता है। ट्रांसफार्मर के बाद डायोड डी लगा है जो यहाँ रेक्टिफायर का काम करता है। इसके बाद रेजिस्टेंस आरएल लगा है जो लोड का काम कर रहा है और इस आरएल के दोनों सिरों के बीच में हम आउटपुट वोल्टेज वीओ लेते हैं। इनपुट वोल्टेज वीआई को हम लिख सकते हैं ईपी साइन ओमेगा टी और ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी कॉइल पे जो वोल्टेज वीएस मिल रहा है उसको लिख सकते हैं N E P sine omega T. यहाँ एन ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी और प्राइमरी कॉइल में जो फेरों की संख्या है उसका अनुपात है। एन ई पी को अगर हम ई एम लिखते हैं तो वी एस हो जाता है E M sine omega T. इस तरह इस डायग्राम में वी आई है E P sine omega T और वी एस है E M sine omega T. V S के दोनों सिरों को हमने ए और बी लिखा है। वी एस की पॉजिटिव साइकिल के लिए ए बी के रिस्पेक्ट में पॉजिटिव होगा। उस कंडीशन में डायोड फॉरवर्ड बायस है। फॉरवर्ड बायस कंडीशन में हम जानते हैं कि डायोड का रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, इसलिए डायोड में से करंट फ्लो होता है और आरएल के दोनों सिरों पर हमें वोल्टेज I R L मिलता है जो कि वी ओ के बराबर है। लेकिन वी एस के नेगेटिव साइकिल के लिए, नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए ए बी के रिस्पेक्ट में नेगेटिव होगा। उस कंडीशन में डायोड रिवर्स बायस हो जाता है। रिवर्स बायस्ड कंडीशन में डायोड का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है और इस परिपथ में बहुत कम करंट फ्लो होता है।
इस कारण से आरएल के दोनों सिरों पर जो वोल्टता पतन है, वोल्टेज ड्रॉप, जो कि I R L के बराबर है, वो भी बहुत कम या नेग्लिजिबल होता है। इसका यह अर्थ हुआ कि वी एस की पॉजिटिव साइकिल के लिए हमें आउटपुट वोल्टेज वी ओ मिलता है, लेकिन नेगेटिव साइकिल के लिए हमें कोई आउटपुट वोल्टेज वी ओ नहीं मिलता। वोल्टेज we I, V S और वी ओ का समय के साथ परिवर्तन नीचे चित्र में दिखाया गया है। यहाँ हम देख सकते हैं कि वी आई वोल्टेज एक साइनोसॉइडल वोल्टेज है। वी एस भी वी आई के साथ साथ चेंज होता है, लेकिन उसका मान अलग होता है। वी एस की पॉजिटिव साइकिल के लिए हमें वी ओ मिल रहा है, लेकिन वी एस की नेगेटिव साइकिल के लिए हमें कोई वी ओ आउटपुट वोल्टेज नहीं मिलता। इस तरह हम देख सकते हैं कि output voltage V O unidirectional voltage है, अर्थात धारा एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही है, लेकिन यह धारा समय के साथ कांस्टेंट नहीं है, अर्थात पल्सेटिंग वोल्टेज है। या हम ये कह सकते हैं कि आउटपुट में हमें स्पंदमान दिष्ट वोल्टता प्राप्त होती है। लोड आरएल से जो धारा प्रवाहित हो रही है उसे हम लिख सकते हैं I is equal to V S divided by R L plus R F plus R S, जहां आर एल लोड रेजिस्टेंस है, आर एफ डायोड का फॉरवर्ड बायस्ड कंडीशन में रेजिस्टेंस है और आर एस सेकेंडरी कॉइल का रेजिस्टेंस है। R F plus R S को अगर हम आर लिख दें तो आई हो जाएगा V S divided by R L plus R. यहाँ वी एस की जगह E M sine omega T रखने पर आई हो गया E M sine omega T divided by R L plus R. हमने ऊपर डायग्राम में देखा था कि हमें सिर्फ पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए ही धारा मिलती है, नेगेटिव हाफ साइकिल में कोई धारा नहीं होती। इसलिए हम लिख सकते हैं I is equal to I M sine omega T for t less than t greater than zero and less than t by two, and I is equal to zero for t greater than t by two to t less than t. यहाँ I M is equal to E M divided by R L plus R है। आउटपुट में जो धारा या वोल्टता प्राप्त हो रही है वो पल्सेटिंग है। इसका औसत मान या एवरेज वैल्यू निकाल रहे हैं हम। इसे हमने I D C लिखा है, तो I D C हो गया one by T integral zero to T I D T. यहाँ एवरेज एक पूरी साइकिल ज़ीरो से लेकर टी तक निकाला गया है।
I is equal to I M sine omega T होता है, उसको हमने यहाँ रख दिया और लिमिट्स को ज़ीरो से टी से चेंज करके हमने ज़ीरो से टी बाई टू लिख दिया। वो इसलिए क्योंकि ज़ीरो से टी बाई टू के बीच में ही हमें धारा मिलती है, टी बाई टू से टी तक के बीच में हमें कोई धारा नहीं मिलती। इसको इंटीग्रेट करने पर हो जाता है I M by omega T minus cos omega T, minus cos omega T में लिमिट्स लगाने पर रिजल्ट आता है I am by पाई। इस प्रकार I D C हो गया I M by pi. Resistance R L के दोनों सिरों पर हमें जो डी सी वोल्टेज मिल रहा है उसे हम ई डी सी लिख रहे हैं। ये हो जाएगा I D C R L. I D C का मान I am by पाई है तो ये हो गया I M R L by pi is equal to E M R L divided by pi R L plus R. अब हम आउटपुट वोल्टेज और करंट की आर एम एस वैल्यू निकाल रहे हैं। The square root of mean of square of current for a complete cycle is called root mean square R M S value I R M S. एक पूर्ण चक्र के लिए धारा के वर्ग के औसत के वर्गमूल को धारा का वर्ग माध्य मूल मान I R M S कहते हैं। अर्थात I R M S हो गया under root of I square का मीन। तो आई स्क्वायर आर एम एस को लिख सकते हैं one by T integral zero to T I square D T. I का मान रखने पर ये आता है I am square by T integral zero to T by two sine square omega T D T. यहाँ भी हमने लिमिट्स जीरो से टी से चेंज करके जीरो से टी बाई टू लिख दी हैं। साइन स्क्वायर ओमेगा टी को हम लिख सकते हैं one minus cos two omega T by two. तो इंटीग्रल की वैल्यू आती है आई स्क्वायर आर एम एस की वैल्यू आती है I am square by two T integral zero to T by two one minus cos two omega T D T. इसे इंटीग्रेट करने पर आता है I am square by two T T minus sine two omega T by two omega limits zero से टी बाई टू। इसकी वैल्यू आती है I am square by four. तो I R M S हो गया I am by two. I am का मान रखने पर I R M, I R M S हो जाता है E M by two R L plus R.
आर एल पर हमें जो वोल्टता मिल रही है उसका आर एम एस वैल्यू हो गई E R M S is equal to I R M S into R L. This is equal to I M R L by two. I M का मान रखने पर ये हो गया E M R L divided by two R L plus R. Efficiency of a rectifier. अब हम दिष्ट कार्य की दक्षता निकाल रहे हैं। एफिशिएंसी किसे कहते हैं? The efficiency of a rectifier is determined from the ratio of output DC power to input AC power. दिष्टकारी की दक्षता को निर्गत दिष्ट शक्ति तथा निविष्ट प्रत्यावर्ती शक्ति के अनुपात से ज्ञात करते हैं। इस तरह एफिशिएंसी को हम लिख सकते हैं output DC power divided by input AC power into hundred. Hundred से मल्टीप्लाई करने पर एफिशिएंसी का ये मान परसेंटेज में आता है। So this is equal to P D C divided by P A C into hundred percent. P D C को लिख सकते हैं I square D C R L. I D C का मान इक्वेशन थ्री से यहाँ पर रखने पर पी डी सी हो गया E M square R L divided by pi square R L plus R square. P A C हो जाएगा I square R M S R L plus R. Input A C power परिपथ के सभी प्रतिरोधों आर एल, आर एफ और आर एस पर डिसिपेट होती है, इसलिए हम यहाँ पर आर एल प्लस are से मल्टीप्लाई करते हैं और पी ए सी को हम लिखते हैं I square R M S R L plus R. Equation five से I R M S का मान यहाँ रखा हमने, तो पी ए सी हो गया E M square by four R L plus R. Efficiency है P D C divided by P A C into hundred percent. Equation eight और इक्वेशन नाइन से पी डी सी और पी ए सी का मान हमने यहाँ रखा तो हुआ E M square R L divided by pi square R L plus R square into four R L plus R divided by E M square into hundred percent. यहाँ ई एम स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और एक आर एल प्लस are भी कैंसिल हो जाएगा। रिजल्ट आता है four by pi square R L divided by R L plus R into hundred percent. यहाँ पाई की जगह पाई का मान रख देंगे और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही आर एल से डिवाइड कर देंगे तो रिजल्ट आएगा forty point six divided by one plus R upon R L percent.
इस एक्सप्रेशन से ये क्लियर है कि जैसे जैसे हम आर एल का मान बढ़ाते हैं, हमारा रेक्टिफायर या दिष्टकारी की जो एफिशिएंसी है, दक्षता है, वो भी बढ़ती जाती है। और एफिशिएंसी का जो अधिकतम मान है वो 40.6% होता है। और एफिशिएंसी का यह अधिकतम मान तभी संभव है जब आर का मान आर एल के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल हो। इस तरह हमने देखा कि एक Half Wave Rectifier की जो मैक्सिमम एफिशिएंसी है वो 40.6% होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम Half Wave Rectifier को ही कंटिन्यू करेंगे। Thank you students.